प्रदेश याकूब के पुत्र युदा के वंच को मिला था, यहूदियों पर हिटलर ने बहुत कहर बरपाया। इस धर्म से जुड़े लोगों को मिटाट डालने के उसने हर संभव कोशश की लेकिन यहूदियों ने उसके बाद भी दुनिया में अपना इकलौता देश पालिया। ये देश है इस्रेल जो दुश्मन देशों से घिरा हुआ है, पूरे दमखम के साथ उन देशों को सबक सिखा रहा है। सवाल ये है कि ये यहूदी क्या है? इसके बारे में जानने के लिए देखिए रपोर्ट। ओडाओ क्या कि अपने के लिए रपोर्ट। ख्रवास की एक गलती गाजा को निस्तानाबूद की राह पर ले गया ख्रवास की राह पर ले गया ख्रवास की राह ले गया एक ट्रवास की राह बख्रवास की राह ले गया घजमिल्ला का हमास को साथ देना उसे मट्यामेट करने की और ले ही चला लेबनान को भी कभा करवा दिया इस्राइल के ताबर तोर हमलोने हमास कसाथ ही हिजबॉला की कमर तोर करती है IAM vivreस्राइल में KNOW हुआ अगुजा झाला रच्डान ही अखुजाओ से अच्यारी भी वासूट्री प्रश पार, अगुजाग डिरूजा जाकानो प्रणा जा जा प्रणाता ही अच्छान है, वह बहीं से भी बात थाना हो तो हम्लाज्डार इसरायल, सिनואר ודף לא הבינו זאת נסרלה ומוכסן לא הבינו זאת וכנראה יש בתהרן אלה שלא מבינים זאת הם יבינו נעמוד בכלל שכוונו מי שתוקף אותנו אנחנו תוקפים אותו یہ ہنکار دنیا کے ایک مادر یہودی دیش اسرائیل کے پردھار منتری بنجامین نیترنیہ ہو کی ہے قریب ایک سال سے اسرائیل پورے میڈل اسٹ کو اپنی طاقت کا احساس کرا رہا ہے we won't rest until our citizens can return safely to their homes we will not accept a terror army perched on our northern border able to perpetrate another October 7th style massacre संयुक्त राष्ट महसवा के منت سے دیئے گئے اپنے संबोधन میں پردھار منتری نیترنیہ ہو نے دنیا کے سامنے یہ سپشٹ کر دیا کہ ان کے دیش کے ناغری کیا نہیں یہودی ان کی پراف مکتا ہیں लेकिन बड़ा सवाल ये है कि ये यहूदी क्या है यहूदी दुनिया के प्राचीन धर्मों में से एक धर्म है 4000 साल पुराना माने जाने वाला ये धर्म इसराईल का राजधर्म है इसकी शुरुवात पैगंबर अबराहम से मानी जाती है जो इसा से 2000 वर्षपूरु हुए थे इसा से करेब 1500 वर्षपूरु अबराहम के बाद येहूदी इतिहास में सबसे बड़ा नाम पैगंबर मुसा का है मुसा ही येहूदियों के प्रमुख व्योस्थाकार है उन्हें ही पहले से ही चली आ रही एक परमपरा को स्थापित करने के चलते येहूदी धर्म का संस्थापक माना जाता है येरुशलम प्राचीन येहूदी राज का केंद्र और राजधानी रहा है यहीं पर मुसा ने येहूदियों को धर्म के शिक्षा दी थी पेगंबर अपराहम के पोते का नाम हजरत अलाई याकुब है याकुब कहीं दूसरा نाम इसराईल था याकुब ने ही यहूदियों की बारफ कबीले को मिला कर एक सममिलित राश्ट इसराईल बनाया था याकुब के एक बेटे का नाम यहुदा था यहूदा के नाम पर हे उनके वन्शज यहूदी और उनका धर्म यहूदी धर्म कहलाया हजरत अबराहम को यहूदी, मुसल्मान और इसाई तीनो धर्मों के लोग इश्वर का दूट मानते हैं यही वज़ा है कि यरुशलम पर यहूदी, इसाई और इसलाम तीनो धर्म दावा करते हैं। यहूदी एक इश्वर वाद में विश्वास करते हैं, वो अपने इश्वर को यहवे या यहोवा कहते हैं। यहूदीयों की धर्मवाशा, हिब्रु और धर्मगंद का नाम तनक है। पहले यहूदी राज में साउद, इश्वाल, डेविट और सोलोमन जैसे मशूर राजा हुए। 931 इसापूर में सोलोमन के बाद इस राज का धीरे धीरे पतन होने लगा। सायुक्त इश्राइल, दो हिस्सों में इश्राइल और यूदा के बीच बढ़ गया। 700 इसापूर में असीरियाई सामराज ने यरुशलम पर आक्रमड किया। इस हमले के बाद यहूदियों के दस कबीले तितर वितर हो गए। 72 इसापूर्वर रोमन सामराज के हमले के बाद सारे यहूदि दुनिया भर में जाकर बस गए। इस हमले में किंग डेविट के मंदिर को भी तोड़ दिया गया। उस मंदिर की एक दिवार बची थी जो आज भी यहूदियों के लिए पवित्र धिर्थ मानी जाती है। इसे वेश्टन वाल भी कहा जाता है। इस घटना को एक्सजोडस कहा जाता है। एक्सजोडस के बाद यहूदि पूरी दुनिया में फैल गए। इसके बाद दुनिया में एक शब्द अस्तितों में जिसे एंटी सेमिटिज्म कहा जाता है। इसका मतलब है हेब्रु भाशा बोलने वाले लोगों यानि यहूदियों के प्रती दुर्भावना। एक्सजोडस के बाद ज्यादातर यहूदि यूरोप और अमेरिका में बस गए। यहूदियों का कहना है कि इसराइल की परवाह करना उनके लिए यहूदि होने का एक एहम या अनिवार हिस्सा है। यहूदियों ने अपने पूरे इतिहास में आवशोषनिय घ्रिड़ा और शतुर्ता यहां तक की नरसंधार का भी सामना किया है। बावजूद इसके वो बच गए और फले फूले। जिस तरीके से जूज को वहाँ पर मारा गया है उसके बाद इनकी सिर्फ एक ही जरूरत है वर्ल्ड के अंदर टू सर्वाइव। और इस सर्वाइवल के लिए जब से इसराइल बना है उन्होंने बहुत मेहनत किया है। इनके नोबल प्राइज देख ली जे कितने हैं इन्होंने कितने इन्वेंशन किये हैं यह छोटा देश होने के बावजूद भी न्यूक्लियर पावर बन चुका है मिलिटरी टेक्नोलोजी इसकी है और कमिट्मेंट एक एक आदमी का कमिट्ट चा बच्चा हो चाहे लेडि 1919 में पहली बार इस्राइल की मांग उठी सियनीज मांदोलन का नाम दिया गया 1914 में प्रथम विश यूद शुरू हुआ विश यूद के बीच दो नॉमबर 1917 को बिटेन और यहुदियों के बीच बाल फोर समझोता हुआ इस समझोते के मुताविक फिलिस्तीन के इलाके में यहुदियों के लिए एक स्वतनतर देश देने की बात गही गई थी जिसके बाद यहुदियों का दूसरे देश से येरुशलम की तरफ पलायन शुरू हुआ बिटेन की सरकार अलग-अलग वजा गिना कर बाल फोर समझोते को लागू करने से बस्ती रही प्रथम विश्योयुद खत्म होने के अगले 20 साल तक यह समझोता लागू नहीं हो सका और दितियों विश्योयुद शुरू हो गया उस समय जर्मनी के मुखिया अडॉल्फ हिटलर ने अंटी सेमेटिस्म का सबसे क्रूर रूप दिखाया जर्मनी और आसपास के देशों में कैम्प लगा कर यहूदियों को मारा गया बोलोकाश इतिहास का वो नसंगार था जिसमें 6 साल में करीब 60 लग यहूदियों की हत्या कर दी गई थी जिनमें 15 लाग सिर्फ बच्चे थे कई यहूदि अपनी जान बचा कर देश शोड़ कर भागे कुछ कंसंट्रेशन कैम्प्स में क्रूरता के चलते तिल तिल मरे विश्य युद खत्म होने पर जब दुनिया भर में ये बात फैली तो पूरी दुनिया की सवेद्ना यहूदियों के साथ हो गई गई अजिसेम के इनकी केपबिलिटी थी दिस त्रीके से इनकी डेकेशन है जिस तरीके से यह अपने आपको कंड़क करते हैं उसे से एक किस्न की थरेट बन दूरी थी तो इन्होंने जितने भी जूस थे उनको एक खटा करें गेस चैंबर में मारा है बहुत बुरी तरह से उनको परिशान करके मारा है तो यही रीजन था कि वो नहीं चाहते थे कि किसी प्रकार से यह कम्यूनिटी और डिबेलप हो क्योंकि यह बात में जाके वर्ल्ड के अंदर एक खत्रा पैदा कर सकती थी तो यही उसका रीजन था कि इनके साथ जितना जलुम करें और जितना खत्म कर सकें वो करें लेकिन फिर भी उतना होने के बाबजूद भी यह देखिये देश आज कहां खड़ा है दूसरे विश्यूद के खत्म होने के बाद भी जुलाई 1946 तक लगा तार 6 सालों की यूद से ब्रिटेन कमजूर हो चला था इसके बाद भी यहूदियों के अपरवासन का सलसिला जारी रहा इन सब के बेच बड़ती हिंसा को रोक पाने में नकाम रही बिटेश राज ने यूएन से इस मसले का हल निकालने को कहा इसके बाद नवंबर 1947 में यूएन ने फिलिस्तीन को तीन हिस्सों में बाटने का फैसला किया पहला हिस्सा यहूदियों को दूसरा अरब को और तीसरा येरुशलम हुआ 14 माई 1948 में अंग्रेजी राज खत्म हो गया और इस्राइल ने खुद को एक आजाद देश घोशित कर दिया 17 सितंबर 1950 को भारत ने भी इस्राइल को मानिता दे दी आज का अधुनिक और मजबूत इसराइल ऐसे ही नहीं बन गया यहूदियों ने इसके लिए सदियों सदियों तक श्यक्तो जहत की है हर तरह की मुसीबतों का सामना किया और खुद को मजबूत बनाते रहे हालात कैसे भी रहे हो यहूदियों ने अपना देश बनाने का सपना दिलो दिमाग में जिन्दा रखा सदियों बाद इतिहास ने करवट ली तो पच्चास से जादा अरब देशों के विरोत के बावजूद इसराइल अस्तितों में आया और आज एक ताकतवर देश के रूप में बावजूद है वीरा रिपोर्ट गुट नूश चुटे वो देश जिस पर दुश्मन देशों का खत्रा हमेशा बना रहता है इसके बावजूद वो उन पर भरी पड़ता है युदाबाद से शुरू हुआ यहूदी समुदाय का सफर मौजूदा काल तक चला रहा है अभी के समय में इनका देश काफी ताकतवर नजर आता है आखिर इसके पीछे बच्छे क्या है यह जानना भी बहुत जरूरी है संगहशों का सामना करते हुए दुनिया का एक मात्र यहूदी देश इसराइल को एक बड़ी काकत के रूप में देखा जा रहा है भुमद सागर के पूर्वी तठपर इस्तित ये छोटा सा देश मिडेलिश्ट में अपने दुश्मनों से घिरा हुआ है फिलिस्तीन, लेबनान, यमन, इरान जैसे देश इसराइल के लिए चुनोती बने हुए है लेकिन ये देश ना सिर्फ गटकर उन चुनोतीयों का सामना करता रहा है बलकि किसी गुस्ताकी का ऐसा जवाब देता है कि उसके दुश्मन खौप से ठर्राने लगते हैं सवाल ये है कि आखर ये छोटा देश बड़े बड़ों पर भारी कैसे पड़ता है दरसल आबादी और शेतरपल में ये देश बहुत छोटा है लेकिन सैन तोर पर काफी ताकतवर है जिस वज़ा से ये हर हमले का मुहतोर जवाब देता है इसराइल की आर्मी दुनिया की टॉप 27 शक्तियों में आती है और इसका नंबर 17 हुआ है इसराइल की वायू सेना दुनिया में चौथे नंबर की वायू सेना है ये किसी भी हमले की सूरत में ना सिर्फ जवाब देने में सक्षम है बलकि इसके पास किसी भी दुश्मन को पल भर में तहस नैस करने की शम्ता है इसराइल में सेना नौसेना और अर्धसनिक बलों में 1,79,500 एक्टिव जवान है इसके लावा 4,65,000 रिजर फोर्स हैं जबकि 8,000 इसके अर्धसनिक बल का हिस्सा है इसके चलते सवी सक्षम नागरिकों के लिए कुछ समय के लिए सेना के लिए सेवा देना जरूरी होता है यही नहीं, यह दुनिया का एक मात्र ऐसा देश है जहां महिलाओं को अनिवार ये रूप से सेन सेवा में काम करना होता है इसकंप समय में साइन्टिफिक एडवांसमेंट किया है और सबसे बड़ी बात है कि अगर आप इसराइल में जाके देखें जा मैं जाके होके आ चुका हूँ हर एक व्यक्ति का डेडिकेशन डेडिकेशन इस परकार का है कि वर्ल्ड के अंदर को कहीं नहीं मिलेगा जाएं वर्ल्ड के किसी कोने में भी कोई इसराइली हो वो अपने देश के लिए कुछ भी करने को तयार है चाहें वो दिमाग का इस्तमाल करके उस चीज़ को आगे बढ़ाए चाहें वो टेकनोलिजी को बढ़ाए चाहें वो फिजिकल कांट्रिबूशन करें चाहें एकनोमिक कांट्रिबूशन करें तो यह सबसे बड़ी चीज़ यही है इस कौम के अंदर जो मैं समझता हूँ और कौमे में शायद नहीं होगी इसराइल हर तरब से दुश्मनों से घिरा हुआ है लेकिन उससे अब तक जो भी भिड़ा है उससे शिकस्त जहली पड़ी है साल 1948 में इसराइल के बनने के बाद ही इसके करीब आठ पड़ोसी देशों ने मिलकर हमला कर दिया लेकिन इसराइल की सेना के सामने वो टिक नहीं पाए इसराइल दुनिया के इकलोता ऐसा देश है जो समूचा एंटी बालेस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम से लेसी इसराइल की और जाने वाला हर मिसाइल रास्ते में ही तम तोड़ देता है इस्राइल के मजबूर डिफेंस सिस्टम का एक बड़ा उदहरण है आईरन डोम जो कि देश की ओड आने वाली मिसाईलों और रॉकेट को हवा मही मार गिराने की शमता रखता है इस अत्याधूनिक डिफेंस सिस्टम को देश का सुरक्षा कवच कहा जाता है यही वज़ा है कि दुश्मन देशों के हमले में इसराइल को जाता नुकसाल नहीं होता इसराइल के अंदर आता है आईरन ड्रोम की तो वो उसको कॉंटेक्ट करके रडार के जरीए टेकनॉलिजी के जरीए साइबर के जरीए उसको नश्ट करता है इसराइल दुनिया में उन नौ देशों में शामिल है जिसके पास अपना सैटलाइज सिस्टम है और उसके इस्तिमाल से वो ड्रोन चलाता है इसराइल की सेना और इसकी हाई-टेक टेकनॉलोजी इसकी बड़ी ताकत है इन सब के अलावर इसराइल के ताकतवर होने की बात करें तो ये आर्थी ग्रूप से बेहत मजबूत देश माना जाता है 2023 में इसकी जीडिपी 564 अरब डॉलर थी वहीं इसकी प्रतिव्यक्तियाय की बात करें तो ये करेब 58,000 डॉलर थी जो अपने आप में काफी ज़्यादा है एक रिपोर्ट के मताबिक इसराइल का डिफेंस बजट करीब 2,000,000,000 डॉलर का है ये बजट इसराइल के कुल जीडिपी का 4,5 फीजदी है जीडिपी के अधार पर डिफेंस बजट का खर्च इसराइल को दुनिया का चौथा सबसे बड़ा देश बनाता है इसराइल की किनामिक की सबसे बड़ी काकत की बात करें तो वो निर्यात है इसके कारोबारी रिष्टे अमेरिका, चीन, भारत, ब्रिटेन, जर्मनी जैसे बड़े देशों से हैं इसराइल में मोती हीरे जोलरी, फर्टिलाइजर्स, एलेक्रोनिस कंपोनेंट और गूड ओयल का एक्सपोर्ट किया जाता है जिस तरह से वो डिवेलप और उनकी साइंस और टेक्नोलजी उनके पास फिजिक्स के नोबल प्राइज है वो अपना दिमाग इस्तमाल करते हैं, वो अपनी जो जो, they're very hardworking people तो जो उनकी काभलियत है, that is because of their hard work in their mind, dedication towards pursuit of excellence इसराइल अपनी तकनीक और हथियारों के लिए भी पूरी दुनिया में जाना जाता है इसराइल की टेक कमपनिस दुनिया भर में अपने इनोवेटिव प्रोडक्स के लिए जानी जाती हैं इसके अलावा इसराइल कुछ खास चेक्टर से अच्छी कमाई करता है ओर्टिक्स, मेडिसीन, बायो टेकनलोजी और कमप्यूटर साइन्स के शेतर में इसराइल के कई एडवांस प्रोडक्स हैं जिनकी मांग दुनिया भर में है इसराइल घरेलू कमप्यूटर सुप्योग के मामले में दुनिया में पहले नंबर पर है पिछले साथ दशकों में इसराइल सामुहिक्ता वादी नीतियों पर चलने वाले क्रिशी प्रधान गराजी में एक हाई-टेक अर्थ वियोसा में विक्सित हो गया है विरो रिपोर्ट गूट न्यूश टुडे वैसे इसराइल के अलावा भी कई देशों में यहूदी रहते हैं और वो वहां न सर्फ रहते हैं बलकि अपनी कबलियत से दुनिया में डंका भी बजा रहा है और यही वजह है कि इस यहूदी समुदाय से तालूक रखने वाले कई लोग अरबपती कारोबारी भी है चोटा सा देश, कम आबादी लेकिन तकनीक से लेकर कारोबार तक में गजब की पकण ये है इकलोती यहूदी देश इसराइल की खासियन इसके दम पर ही मेडे लिश्ट में उसकी तूती बोलती है और अपने दुश्मनों पर ये भारी पढ़ता है इसराइल में दुनिया भर में जर्म लेने वाले येहूदियों के लिए विशेश पराउधान है येहूदियों के बच्चों के जर्म लेते ही इसराइल की नागरिता मिल जाती है और वो जब चाहे वहां बसकते हैं इसराइल के बाद अमेरिका और कैनेडा में सबसे ज़्यादा यहूदी रहते हैं इसके लावा फ्रांस, ब्रिटेन, अर्जन्टीना, रूस, आउस्टेलिया, जर्मनी, ब्राजिल के साथ ही भारत में भी यहूदी रहते हैं कम अबादी होते हुए भी कमाई और संपत्ती के मामले में यहूदी किसी पैमाने पर पीछे नहीं दुनिया भर में एक से बढ़कर एक यहूदी अरपपती है दुनिया में ऐसे कई बड़े कारोबारी हैं जिनका तालुक यहूदी समुदाय से है फेस्बुक के फाउंडर मार्क जुकरबर्ग, औरेकल के चियर्मेन लेरी एलिसन, माइक्रोसॉप्ट के स्टीव वालमर, गुगल के सरगई ब्रेन और लेरी पेज, ब्लूमबर्ग के माइकल ब्लूमबर्ग, डेल टेकनोलोजी के माइकल डेल एक तरह से अमेरिका की एकोनॉमिक डोर यहूदियों के हाथ में है, क्योंकि सबसे ज़्यादा यहूदी अरफपती अमेरिका में रहते हैं फोब्स 2024 की दुनिया भर के अरफपतियों के लिष्ट के मुताबिक फेस्बुक के फाउंडर मार्क जुकरबर्ग इस लिष्ट में चोथे नमबर पे हैं उनकी कुल नेट वर्थ 177 बिलियन डॉलर बताई गई है वही और एकल के चियर्मेन लेरी ऐलिसन इस लिष्ट में पांचवे नमबर पर हैं जिनकी नेट वर्थ 141 बिलियन डॉलर है माइक्रोसफट के स्टीव वालमर 121 बिलियन डॉलर के साथ आठवे नमबर पर हैं जबकि गुगल के लेरी पेज 114 बिलियन डॉलर के साथ दसवे और सरगई बरीन 110 बिलियन डॉलर के साथ ग्यारों नमबर पर हैं वहीं Bloomburg के माइकल बिलियन डॉलर की नेट वर्थ 106 बिलियन डॉलर बताई गई है जो लिष्ट में 12वे नमबर पर हैं डेल टेकनोलोजी के माइकल डेल एक 90 बिलियन डॉलर के साथ सुलहवे नंबर पर हैं। यहुदी समुदाय से तालूक रखने वाले ये सभी दुनिया के टॉप 20 अरभपतियों में शामिल हैं। जबकि इसके अलावा म्यूजिक केमिकल्स के कारूबार से जुड़े लेन बलावतनिक वैटसप के कोफाउंडर रहे जेन कॉम समेथ कई अरभपति हैं। जिनका नादा यहुदी समुदाय से हैं। अमेरिका में रह रहे यहुदी अरभपति, मेडिया, टेकनलोजी, रियल स्टेट, बैंकिंग और रिटेल सेक्टर के किंग हैं। जो वहाँ की अर्थविवस्ता की बड़ी काकत हैं। यही वज़ा है कि अमेरिका इसराइल में मजबूती के साथ यहुदीयों के पीछे खड़ा है।